स्नातकोत्तर उत्तरार्ध के प्रिय बच्चों, आज हम कृदंत प्रकरण के पूर्व कृदंत में से णिनि, खश और क्वनिप इन तीन प्रत्ययों से संबद्ध जो सूत्र हैं, उनकी व्याख्या करेंगे तथा उनसे सब संबद्ध जो भी उदाहरण हैं, उनको देख करके और इसे समझाएँगे। आप इन सूत्रों को समझकर तथा उदाहरणों की प्रक्रिया को समझकर उनकी सिद्धि करने का स्वयं भी प्रयास करेंगे और अपने रजिस्टर में उनको लिखने का अभ्यास करेंगे। आइए सबसे पहले हम ऋणी प्रत्यय का विधान करने वाले प्रथम सूत्र सुँप्यजातौ णिनिस्ताच्छील्ये इसकी चर्चा कर लें। सूत्र एक बार पुनः सुन लें। सुँप्यजातौ णिनिस्ताच्छील्ये ये विधि सूत्र है। वृत्ति कहती है, अजात्यर्थे सुपि धातोर्णिनिस्ताच्छिल्य द्योत्ये उष्णभोजी। अर्थात जात्यर्थ से भिन्न सुबंत के उपपद होने पर धातु से परे णिनि प्रत्यय हो जाता है। यदि कर्ता का शील यानी स्वभाव द्योतित हो तो अर्थात यह उसका स्वभाव है, यह वहाँ पर द्योतित होना चाहिए, तभी णिनि प्रत्यय प्राप्त होगा। लेकिन जात्यर्थ से भिन्न जो धातुएँ हैं जो उपपद हैं, उनसे परे धातुओं से ही णिनि प्रत्यय का विधान होगा। अर्थात उपपद यदि जात्यर्थक है, फिर उससे परे चाहे धातु कोई भी हो, उसको णिनि प्रत्यय की प्राप्ति नहीं होगी। यहाँ शब्दों में स्पष्ट कहा गया अजातौ, अर्थात जाति भिन्न अर्थ में, अजाति अर्थे सुपी, अर्थात जाति अर्थ से भिन्न जो सुबंत पद है उसके उपपद होने पर धातु हो परह, जो धातु है उससे परे णिनि प्रत्यय, जो णिनि प्रत्यय है वह होता है ताच्छिल्य, और वह धातु अर्थ की कर्तृगत स्वभावता को व्यक्त करता है, अर्थात कर्ता के अर्थ में ही वह धातु से परे होता है, लेकिन उसका स्वभाव यह अर्थ वहाँ पर द्योतित होता है।
कृत संज्ञक होने से यह प्रत्यय भी कर्ता के अर्थ में होता है। यह ध्यान रखना चाहिए, कर्तव्य कृत के अधिकार में ये सब प्राप्त हो रहे हैं। और जो ऋणी प्रत्यय है, उसमें आदि णकार का लोप हो जाता है, क्योंकि चुटू सूत्र से उसकी संज्ञा हो जाती है और तस्य लोप से उसका लोप हो जाता है। इसी प्रकार से अंत्य जो इकार है, उसकी उपदेश अजनुनासिक सूत्र से संज्ञा और तस्य लोप से लोप हो जाता है। इस प्रकार से केवल इन शेष रहता है, इन ह्रस्व इकार और हलंत नकार। अब इसके अनुबंधों का जो प्रयोजन है, वह नंदी ग्रह प्रसाद इत्यादि सूत्र के द्वारा हमने पहले बता दिया है। अब उष्णभोजी, यह जो शब्द है, जो णिनि प्रत्यांत है, वह कैसे बनता है, उसकी सिद्धि कैसे होती है, आइए हम उसको बताते हैं। इस शब्द का अर्थ है उष्णम भू उष्णम भुंगते तत्शीला है थी उष्ण भोजी यानी गर्मा गर्म खाने का स्वभाव है जिसका, यानी ठंडा भोजन जिसको पसंद ही नहीं है। गर्मा गर्म खाने का स्वभाव बन गया, उसकी आदत बन गई है। इस प्रकार का जो व्यक्ति है, वह उष्ण भोजी है, यह यह करता है। यानी गर्मा गर्म खाने वाला वह उष्ण भोजी कहलाता है। तो यहाँ उष्ण कर्म के उपपद रहने के कारण से भुज धातु को कर्ता के अर्थ में सुँप्यजातौ णिनिस्ताच्छील्ये सूत्र के द्वारा णिनि प्रत्यय की प्राप्ति हो गई। अर्थात उष्ण अम भुज णिनि ये स्थिति बन गई। अब यहाँ पर अनुबंधों का हम लोप कर देंगे। जो णिनि प्रत्यय उसके इकार का और नकार का इत संज्ञा होने पर लोप हो जाता है, केवल इन शेष रहता है। तो उष्ण अम भुज इन ये स्थिति बन जाएगी। अब यहाँ पर चूँकि जो णिनि प्रत्यय हुआ है वह कृत प्रत्यय है, इसलिए इसको कर्तृकरणों कर्तृकर्मणों कृति सूत्र के द्वारा यहाँ पर षष्ठी विभक्ति की प्राप्ति हो जाएगी। तो उष्ण ngस भुज इन ये स्थिति बन जाएगी। अब पुगुंत लघु पद सूत्र के द्वारा उपधा को गुण प्राप्त हो जाएगा। यानी जो भुज धातु है उसके उकार को गुण होने पर ओ आदेश प्राप्त होगा।
तो उष्ण भोज, उष्ण ngस भोज इन, ये स्थिति बन जाएगी। अब यहाँ पर उपपद मतिंग सूत्र के द्वारा उपपद समास की प्राप्ति हो जाएगी तो कृत तद्धित समास सूत्र के द्वारा उसकी प्रातिपदिक संज्ञा हो जाएगी। प्रातिपदिक संज्ञा होते ही सुपो धातु प्रातिपदिक सूत्र के द्वारा सुप यानी ngस का लोप हो जाएगा। तो उष्ण ngस भुज इन था, उसकी जगह पर उष्ण भुज इन, ये स्थिति बन जाएगी, यानी ngस का लोप हो जाएगा। उष्ण भोज इन, ये स्थिति बन जाएगी। ये स्थिति बनते ही यहाँ पर इसको हम मिला देंगे तो उष्ण भोजिन ये स्थिति बन जाएगी। ये कृदंत प्रातिपदिक बन गया है। प्रातिपदिक संज्ञा प्राप्त होने के कारण से इसको सु प्रत्यय की प्राप्ति हो जाएगी। उष्ण भोजन सु, उष्ण भोजन सु के उकार की संज्ञा होकर के लोप हो जाता है। उष्ण भोजन इस प्रकार की स्थिति बन जाती है। तो यहाँ पर सकार का भी सु जो है उसका भी हलंग्याभ्यो जो इत्यादि सूत्र है उसके द्वारा सु का यानी सकार का लोप हो जाएगा। तो उष्ण भोजन ये स्थिति यहाँ पर बन जाती है। अब यहाँ पर सु परे होने के कारण से सौचय सूत्र के द्वारा उपधा को दीर्घ हो जाएगा, अर्थात उष्ण भोजन यहाँ पर जी में जो ह्रस्व ई है उसके स्थान पर दीर्घ ई आदेश हो जाएगा, उष्ण भोजीन ये स्थिति बन जाएगी, उपधा को दीर्घ हो गया। अब हल आ, क्या नाम नलोप है प्रातिपदिक अंत से सूत्र के द्वारा उष्ण भोजीन के अंत में जो नकार है उसका लोप हो जाएगा, तो उष्ण भोजी यह रूप सिद्ध हो जाता है। यह है इसकी प्रक्रिया, अर्थात उष्ण भोजी शब्द जो है कैसे बना, यह पद किस प्रकार से सिद्ध होता है, इसकी यह प्रक्रिया थी। इसी प्रकार से बच्चों, जब जात्यर्थ से भिन्न सुबंत के उपद होने पर धातु से परे जो णिनि प्रत्यय वह प्राप्त होगा, तो इसी प्रकार से रूप बनते जाएंगे। आइए हम इस प्रकार के शब्दों की सिद्धि के बाद में अगले सूत्र सूत्र पर ध्यान देते हैं। अगला सूत्र है मनः। यह भी विधि सूत्र है। मनः अर्थात सुपि मन्यते ऋणिनि स्यात् दर्शनीय मानी, यानी सुबंत के उपपद होने पर मन जो धातु है उसे णिनि प्रत्यय की प्राप्ति हो। ध्यान रहे, मन धातु दो प्रकार की हैं।
एक मन धातु मन ज्ञाने है जो कि दिवादिगण की है। तो इस दैवादिक धातु से ही यहाँ पर णिनि प्रत्यय की प्राप्ति होगी। दूसरी धातु है मनो अवबोधने, वह तनादिगण की है। तो उसके तनादिगणी होने के कारण से उसको इस सूत्र के द्वारा णिनि प्रत्यय प्राप्त नहीं होगा, यह ध्यान रखने वाली बात है। और कृत संज्ञक होने से यहाँ पर जो णिनि प्रत्यय है कर्ता अर्थ में ही प्राप्त होगा, ये बात आपको ध्यान में है ही। और णिनि प्रत्यय में जो णकार है, इकार है, उनकी इत संज्ञा होकर के लोप हो जाएगा तो इन शेष रहेगा, यह भी आपको हमने पहले बता दिया था। अब आइए आपको इसका उदाहरण जो है उसको समझाते हैं। उदाहरण है दर्शनीय मानी। दर्शनीय मानी में क्या है, इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है दर्शनीय मन्यते इति दर्शनीय मानी, यानी सुंदर मानने वाला। यहाँ दर्शनीय कर्म के उपपद रहने के कारण से मन ज्ञाने धातु से मन सूत्र के द्वारा णिनि प्रत्यय की प्राप्ति हो गई, अर्थात दर्शनीय अम मन णिनि इस प्रकार की स्थिति बन गई। अब अनुबंधों का हम लोप कर देंगे तो दर्शनीय अम इन ये स्थिति बन जाएगी। दर्शनीय अम मन इन ये स्थिति बन जाएगी। अब यहां पर कर्ता के अर्थ में प्रत्यय की प्राप्ति होने के कारण से कर्तृकर्मणों कृति सूत्र के द्वारा यहां पर उसको षष्ठी विभक्ति की प्राप्त हो जाएगी, प्राप्ति हो जाएगी। तो रूप बन जाएगा दर्शनीय ङस मन इन। ऐसी स्थिति होने पर यहां पर अत उपधाया सूत्र के द्वारा धातु की जो उपधा है यानी जो आकार है उसको वृद्धि आदेश हो जाएगा। वृद्धि आदेश होने पर जो बनेगा वह होगा दर्शनीय ङस मान इन। अब यहां पर उसको उपद मदिंग सूत्र के द्वारा समास की प्राप्ति हो जाएगी, उपद समास की प्राप्ति हो जाएगी, प्रातिपदिक संज्ञा कृत तद्धित समासा सूत्र के द्वारा हो जाएगी। तो सुपो धातु प्राथमिक सूत्र के द्वारा सुप का लोप हो जाएगा, तो स्थिति बचेगी दर्शनीय मान इन। अब मान के नकार में जो इनका ई है उसको मिला देंगे तो दर्शनीय मानिन ये स्थिति बन जाएगी। दोनों को मिला देंगे तो दर्शनीय मानिन यह कृदंत रूप सिद्ध हो जाता है, शब्द बन जाता है। अब यहाँ पर समास होने के कारण से और कृदंत प्रातिपदिक होने के कारण से प्रथमा के एक वजन में सु प्रत्यय की प्राप्ति होगी तो बनेगा दर्शनीय मानिन सु। सु में जो ऊ है उसकी संज्ञा होकर लोप हो जाएगा, दर्शनीय मानिन्स। अब हल से परे जो सु है यानी सकार है उसके होने के कारण से यहाँ पर हल भ्यो दीर्घ हंज्ञा दीर्घा सुदिश्य प्रयुक्तम हल सूत्र के द्वारा उसका लोप हो जाएगा। तो दर्शनीय मानिन ये स्थिति बन जाती है। अब यहाँ पर सुप्रत्यय के परे होने के कारण से जो उपधा है, उसको शौच सूत्र के द्वारा दीर्घ आदेश हो जाएगा। तो दर्शनीय मानीन ये स्थिति बन जाएगी। अब जो अंतिम जो नकार है, उसको नलोप प्रातिपदिकांत सूत्र के द्वारा हम लुप्त कर देंगे, उसका लोप कर देंगे तो दर्शनीय मानी यह शब्द बन जाएगा। तो यह मन सूत्र के द्वारा ऋणी प्रत्यय की प्राप्ति होने पर यह शब्द बनता है। यहाँ यह बात ध्यान देने योग्य है कि दूसरे को ही दर्शनीय आदि मानने में इस सूत्र की प्रवृत्ति होती है। अपने आप को मानने में नहीं, अपने आप को मानने में अग्रिम सूत्र द्वारा खस और ऋणी दो प्रत्ययों का विधान किया गया है। वह सूत्र आपको अब हम बताएँगे। तो इसलिए यहाँ समझ लें, इस सूत्र द्वारा सिद्ध किए गए दर्शनीय मानी जो पद है, उसका प्रयोग इस प्रकार समझनी, समझना चाहिए। दर्शनीय मानी देवदत्त से यज्ञदत्त, अर्थात यज्ञदत्त देवदत्त को सुंदर मानता है। यहाँ पर स्वयं को सुंदर नहीं मानता है, दूसरे को सुंदर मानता है। इस प्रकार की स्थिति होने पर ही यहाँ पर इसको णिनि प्रत्यय की इस सूत्र के द्वारा प्राप्ति हुई है। अब आते हैं हम अग्रिम सूत्र पर। वह सूत्र है आत्ममाने खश्च। यह भी विधि सूत्र है, इसका अर्थ है यदि मन धातु का कर्ता उस कर्म का भी हो तो सुबंत के उपद रहते मन धातु से परे खस प्रत्यय हो और ऋणी भी हो, अर्थात खस प्रत्यय विकल्प से प्राप्त हो और पक्ष में उसको ऋणी प्रत्यय की भी प्राप्ति होती रहेगी। कृत संज्ञक होने से ये दोनों प्रत्यय कर्ता अर्थ में ही होंगे और खस का अनुबंध लोप होने पर अशेष रहता है, यानी खकार और शकार की संज्ञा के लोप हो जाएगा। और ऋणी में इन शेष रहता है, ये पहले ही आपको हमने बता दिया है। तो आइए हम उदाहरण की ओर चलते हैं। और वृत्ति सूत्र को स्पष्ट करते हुए कहते स्वकर्म के मनने वर्तमानान मन्यते है सुपि खस्यात। अर्थात जैसे पंडितम मन्य और पंडितम पंडित मानी, ये दो शब्द बनते हैं। तो पंडितम मन्य और पंडितम मानी, यहाँ पर वास्तव में ध्यान देने वाली बात यह है कि वह स्वयं को ऐसा मानता है। इस कारण से यहाँ पर आत्माने खस सूत्र के द्वारा खस प्रत्यय की प्राप्ति हुई है।
तो पंडित अम मन, पंडित अम ये कर्म कारक का उपद है, इसके परे धातु मन है। तो ऐसी स्थिति होने पर यहाँ पर अपने आप को पंडित मानने के कारण से यहाँ पर आत्ममाने खस सूत्र के द्वारा खस प्रत्यय की प्राप्ति हो गई। खस में शकार की और खकार की संज्ञाओं के लोप हो गया, ये शित है। तो इस शीत प्रत्यय के परे अनुबंधों का लोप कर दिया तो अ बचा, यानी पंडित अम मन खस ये था पहले, अब हो गया पंडित अम मन अ। अब कृत संज्ञ प्रत्यय के परे होने के कारण से इसको षष्ठी विभक्ति की प्राप्ति होगी कर्तृ कर्मणो कृति सूत्र के द्वारा। तो पंडित ngस मन अ ये स्थिति हो गई। अब शीत प्रत्यय परे होने के कारण से, यानी जो खस प्रत्यय वह शीत है, इसलिए तिंशित सार्वधातुकम सूत्र के द्वारा सार्वधातुक संज्ञा होने के कारण से कर्तर शब्द के द्वारा सब प्रत्यय की प्राप्ति होती है। लेकिन दिवादिभ्य शन शन सूत्र के द्वारा यहाँ पर शन प्रत्यय हो जाता है। तो पंडित ngस मन शय अ ये स्थिति बन जाती है। अब शय के शय के अनुबंध, शन के अनुबंधों का भी हम लोप कर देंगे। नकार के हलंत्यम से संज्ञा, शकार की लशक को तद्धित से संज्ञा तस्य लोप हो गया, केवल यह शेष रह जाता है। तो स्थिति बन जाती है पंडित ngस मन या अ। अब यहाँ पर शन का भी अंत में अ है और खस का अ बचा हुआ है ही, तो इन दोनों के स्थान पर अतो गुणे सूत्र के द्वारा पर रूप गुण आदेश हो जाता है, अर्थात आगे वाला अ रह जाएगा तो स्थिति बन जाएगी पंडित ngस मन आधा यह जो है उसमें आगे वाला अ जो है उसको हम मिला देंगे तो यह यानी पंडित मन्य ये स्थिति बन गई। पंडित ngस मन्य। अब ये स्थिति होती है यहाँ पर इसको उपद मतिंग सूत्र के द्वारा समास की प्राप्ति, प्रातिपदिक संज्ञा, सुप का लोप, लोप होने पर बना पंडित मन्य, हाँ दोनों को हमने मिला दिया तो पंडित मन्य। लेकिन दोनों के मिलाने से पहले यहाँ पर जो पंडित शब्द है यह अजंत पूर्व पद है, इस कारण से अरुद्विशद अजंतस्य मुम सूत्र के द्वारा यहाँ पर मुम का आगम हो जाएगा दोनों के बीच में। तो पंडित मुम मन्य ये स्थिति बन जाएगी। मुम के मकार और उकार की इस संज्ञाओं के लोप हो जाएगा, केवल आधा मैं बचेगा, तो पंडितम मन्य मन्य ये स्थिति बन जाएगी। दोनों को मिला देंगे तो पंडितम मन्य यह प्रातिपदिक बन जाएगा, इसको सु की प्राप्ति हो जाएगी, सु का रुंत विसर्ग होकर के और पंडितम मन्य यह शब्द बन जाएगा।
तो प्रिय बच्चों, इस प्रकार से आत्मा ने खस सूत्र के द्वारा स्वयं को अगर कोई पंडित मानता है तो उसको खस प्रत्यय की प्राप्ति होगी। स्वयं को पंडित नहीं मानता है, ऐसी स्थिति होती है तो उसको विकल्प पक्ष में जो ऋणी प्रत्यय है वह प्राप्त होता ही है। तो वहाँ इसी शब्द को लेंगे तो वहाँ पंडित मानी ऐसा शब्द बन जाएगा। तो सार यह है कि यदि अपने आप को माना जाए दूसरे को तो ऋणी प्रत्यय तो हो सकता है, पर खस प्रत्यय तभी होगा जब अपने आप को ही वह मानता हो। अस्तु, आज का यह प्रकरण यहाँ समाप्त होता है और यहीं पर मैं इस पर आज के वीडियो को इतिश्री देता हूँ और आगे तक के लिए हम जयतु भारतम जयतु संस्कृतम कह करके इस वीडियो को संपन्न करते हैं।